देवताओं के गुरु प्रैश्पती गुरु को सबसे शुब ग्रह माना जाता है क्योंकि सिक्षा, दन कमाना, विवा, संतान, सुक ये चारों देवताओं के गुरु प्रैश्पती के पास है जिन लोगों की जन्म कुडली में देवताओं के गुरु प्रैश्पती की कृपा होती है उनकी कुंडली में कई दोशों का प्रभाव कम कर देते हैं ब्राश्पती पारिवारे जीवन हो, लव लाइफ हो, रिलेशन्शिप हो, परसनल लाइफ या प्रोफेशनल लाइफ हो विवा हो, दावपती जीवन हो, शुब मांगले कारिय हो गुरु ग्रह हर कारे के लिए शुब मारे जाते हैं यदि कुंडली में गुरु अशुब भाव हो गाई, तब गुरु के गोचर के सबय जाता को कई शुब परिणावों की प्राप्ती हो जाती है ये उल्टा करम भी करते हैं, लेकिन कुंडली में गुरु कमजोर हो गुरु के अनुसार, यदि किसी पर गुरु की गरपा हो जाये, तो उनकी किस्मत रातो रात चमक जाती है व्यक्ति जिस किसी भी फिल्ड में हाथ डालता है, उसे सब्वलता मिलती है मैंने ऐसे देखा है कि इस कौरोनकाल आर्थी मंदी के दौर में बहुसतारे लोगों को प्रमोशन, सेलरी बढ़ना, बहतर ओधे पर प्रमोशन के साथ सब्वलता, उनको बहतर डिपार्टमेंट भी मिले है देवताओं की गुरु ब्रैश्पती, पुनर वस्तु, विशाता और पूर्वा भादरबद नक्षत्र के स्वामे है गुरु देखे, 30 जूम 2020 को सुबह 5 बचकर 27 मिनट के बाद धनू राशिवे प्रविश करेंगे और वहाँ पर 20 नवंबर 2020 तक इसी राशिव रहेंगे वर्तमान में गुरु वक्री चल रहे हैं, जो 13 सितंबर तक वक्री रहेंगे 30 जून से 26 जुलाई तक वे उत्रा शाड़ा नक्षत्र बरहेंगे जो कि सूरी का नक्षत्र रहे हैं और 26 जुलाई से लेकर 30 अक्टूबर तक पुर्वा शाड़ा नक्षत्र बरहेंगे जो कि शुक्र का नक्षत्र रहे हैं और गुरू और शुक्र में आदर्श शत्रूता है 30 अक्टूबर से लेकर 20 दवंबर तक उत्रा शाड़ा रक्षत्र बनाएंगे जो कि सूरी का रक्षत्र है और मैंने बताया कि गुरू सूरी बिज रहे हैं आईए अब जानते हैं कि आपकी राशिप पर देवताओं की गुरू ब्रैश्पती का क्या प्रभाव रहने वारा है आईए बात करते हैं बितुन राशिप देवताओं की गुरू ब्रैश्पती 7,000 और 10,000 की लॉड होगे 7,000 जो की पति-पत्री, आपके लव-लाइफ और साथ रहें बिजनस पार्टनर्शिप और बिजनस का गर होकर वहीं पर बिराजवान होंगे और हन्स योग बनाएं यहां 23 सितंबर 2020 सकेतु के साथ चांडाल गोश बनाकर देवताओं की गुरू ब्रैश्पती बिराज़ित रहें गुरू की पांचवी द्रिष्टी आपके लावस्तान पर नए सोर्सेस इंकम के जनरेट करेंगे साथ मी द्रिष्टी आपके राशे पर होने से कॉन्फिटेंस बिल्ड होगा और नवमी द्रिष्टी सिवलिंग भाई बेहन पराकरम और आपका जो करेज है साहा से उस गर पर होगी इस हवै विशिष में प्यार, इश्क और महुपत में कुछ चुनोंकिया, जिम्मेदारिया और चैलेंजिस मिलेगे याद रखेगा, आपको शनी के ढईया चल रही है, और अगर इश्वर आपको ये सब कुछ देते हैं, चैलेंजिस वोट जिम्मेदारी, तो याद रखना कि इश्वर उसी इंसान को देते हैं, जिसके पास ये काविलियत होती है, कि वो इन जिम्मेदारों को पूरा कर सके रिष्टे को सुधार कर बजबूती देने में आप सक्षम हो जाएंगे, आपका करियर अब इस्तिर्था की और आगे बढ़ेगा, इस गोजर के प्रभाव के खारण, आपके पराकरम साहस्वे वर्ति होना तय है, जो आपको अन शितताओं से बाहर लाकर आपके लिए एक म प्रदर्शित करने का मौका मिनेगा, एक प्लेटफॉर्म आपको बिलेगा, जिसमें आप नए इंकम सोर्से डेवलक कर पाएंगे, आप याद रखेगा, नौकरी चूटना, चोडना ऐसी नौबत आसे होती है, लेकिन अगर चूट भी जाती है, तो उम्मीद और विश्व स्वास नहीं चूटनी चाहिए, उसी से आप वाबस अवसर को प्राप्त कर लेगे, पिता के साथ संबंदों को बेहतर बनाना, पिता की मदद करना, पिता की सेहत में सुधार के लिए परियास करना, आपके लिए बहुत जरूरी रहे, आपका तीन दिन का काम 13 दिन में होग यह परिवर्तन आपके स्वास दे के लिए ठीक है, बहुत अच्छा नहीं है, बहुत अच्छा बनाने के लिए योग, प्रणायम, एक्सरसाइज, ध्यान और चिंतन का साहरा आपको जरूर देना चाहिए आप अपने फूड हैबिट, फूड क्वालिटी और फूड टाइमिंग पर जरूर ध्यान दीजिए, वरना आपको तक्लिफ आ सकते हैं अगर आप पहले से ही हार्ट प्लड प्रेशर या डाइमिटिक के बरीज हैं, तो आपको बहतर ज्यान देने के जरूरत है, वरना नुक्सान होगा नए इंकम सोर्सेस के साथ साथ पैसे से पैसा बनाने के लिए, आपको बहतर लेंड डिलिंग, शेर बार्केट पैसा लगाकर पैसा कमाने का अवसर मिलेगी सोच समझ के लगाएं, क्योंकि कई बार देखा जाता है कि एक बार इंसान का भागिय काम करता है, पैसा कमा लेता है लेकिन फिर वो जल्दी जल्दी पैसा कमाने में कुछ रॉंग डेसेसन लेता है, वो हो सकता है अचानक लाब और हानी दोनों के लिए आपको तैयर ना चाहिए यदि आप स्टुड Winston है, आप Computer वए exam की तैयरी कर रहे हैं, आप employment job की तैयरी कर रहे हैं, आप further education की तैयरी कर रहे हैं आप अपने काम के साथ साथ कोई बढ़ाई कर रहे हैं, कोई बहतर स्किल को डेवलब करना चाहते हैं, तो इस शेत्र में आपको सफलता ज़रूर बिलेगी और confidence बिल्ट होगा है, कोई भी काम समय पर नहीं होगा है, लेकिन आपको समय पर जग के अपने काम को पूरा करना चा निश्चित रूप से आप समय आने पर प्रगति करेंगे, लेकिन फिलाल चीजों के डिले होने के चांस दिस जाता है, जॉब में प्रगति होना, प्रमोशन होना, सैलरी बढ़ना, इसके साथ साथ ये सोच बहुत अची है, परन्तों मैं ये सलाह देना चाहूँगा, कि आपकी कंपनी आगे बढ़ती रहें, इस पर आपको ज्यादा द्यान देरा चाहिए, कारो और परिवार में किसी ने किसी प्रकार का शुब कारी का आयोजन हो सकता है, चाहे वो सगाई हो, गर में नई संतान आये, या फिर कोई मांगली कारी हो जाए, इसके लिए आप ज़ परिवार के लोग आपका साथ जरूर देगे, अगर आप प्रतिय गुरुवार को सूर्य उदय होने से पहले या उसके आसपास जपी उठते हैं, नहाए, और नहाते समय एक चुटकी हल्दी को पानी में मिलाकर अगर नहाते हैं, और फिर बगवान विष्णों के सामने एक घी का दीपक जलागा, बेसम के लड़ू का भोग लगागा, ओम एंग क्लीन ब्रहस्पते इनवाः, इसकी एक माला चाप करके, अगर आप रोज यहर गुरुवार को करते हैं, तो आपको बहुत पुन्य और लापने लेगा, जब भी किसी आवश्यकारी से बाहर रिख ले तो आप अपने मा, बेटी, बेहन के आथ के बनी हुई रोटी में थोड़ा सा गुर और थोड़ा सा घी डाल कर, गाय को पहली रोटी करें, केसर, मिसरी, चंदन का तिलक कंठ पे और लराट पे ज़रू लगे, अगर आप उस्तके पढ़ते हैं, तो आप डोरेट भी करें, म उनको हर प्रकार से सुरक्षित रखें, उनके अपनों को सुरक्षित रखें, आप इसमें अपनी और अपनों की मदद करें, और ऐसा ही हो, ऐसे शुब कामनाओं के साथ, अपने जुबान को विराम देना चाहते हैं, यार भरनमशकार और बहुत-बहुत आशरवाद